अमन की उम्र आठ साल है और वो बहुत ही शरार्ती है आज विज्ञान के टीचर ने अमन की क्लास को कैमिस्ट्री की लैप में ले जाने का वादा किया है ताकि कुछ प्रयोग किये जा सकें लैप में पहुँचने के बाद अमन अपने ग्रुप से अलग हो जाता है उसे मेज पर रखी एक टेस्ट्यूब मिलती है जिसमें चटख रंग का एक सुलूशन मौचूद है उस सुकता के कारण वो इसे सूंगता है और फौरण उसकी तबियत खराब हो जाती है उसे मचली आ उसे फर्स्ट एड़ दी जाती है इस पार्ट में आप उन नियमों के बारे में जानेंगे जिनका पालन एक सुरक्षित जिन्दगी चीने के लिए किया जाना चाहिए आउ सीखें निमने के लिए सुरक्षा नियमों की सूची बनाएं घर के लिए सडकों के लिए बस के लिए स्कूल के लिए कक्षा के लिए घर में सुरक्षा जीवन बेहत कीम्ती है हम सुरक्षा संबंधी कुछ आसान नियम अपना कर सुरक्षित ढंग से जी सकते हैं घर में तेज धार औजारों आग और बिजली से जुड़े काम करते समय हमें कुछ एहतियाद बरतनी चाहिए जाकू, कैंची और ब्लेट ऐसे उप्योगी औजार हैं जो काटने, कुतरने और तेज करने के काम आते हैं लेकिन इनके जर्ये कोई चोट न लग जाए या कोई दुरघटना न हो जाए ये सुनिश्चित करने के लिए निम्न नियम अपना आएं तेजधार वाले आउजारों को बच्चों की पहुंच से दूर रखा जाना चाहिए इनका स्तिमाल बच्चे तभी करें जब बड़े उनकी देखरे कर रहे हों आग इनसानों की जिंदगी में एक महत पून भूमी का निभाती है आग हमें रोशनी देती है और हम इस पर खाना पकाते हैं इससे जुड़ी कोई दुरघटना टालने के लिए निम्न नियम अपनाएं जोलनशील चीजों के नस्दी माचिस ना चलाएं माचिस और लाइटर जैसी चीजों को बच्चों की पहुंच से दूर रखा जाना चाहिए बिजली इनसान की सबसे अच्छी दोस्त होती है लेकिन अगर बिजली और बिजली से चलने वाले उपकरणों का लापरवाही से इस्तेमाल किया जाए तो गंभीर दुरघटनाएं हो सकती है ऐसी दुरघटनाओं से बचने के लिए निम्न नियम अपनाएं जब प्लक पॉइंट इस्तिमाल ना हो रहे हों तो उन्हें ठक दें स्विच और सौकिट को गीले हाथों से नाच हुएं सडक परिवहन दूरियों की बाधा को खत्म करके फ्यापार को बढ़ावा देता है लेकिन अगर यातायात के नियमों का पालन ना किया जाए तो सडके पैदल चलने वाले लोगों के लिए खतरनाग हो सकती है सडकों पर स्रक्षित रहने के लिए निम्न नियम अपनाएं केवल फुटपात पर ही चलें सडकों को पार करने के लिए जिब्रा क्रॉसिंग का इस्तिमाल करें सडक तभी पार करें जब ट्रैफिक लाइट लाल हो जाए सडक पार करने से पहले दाई तरफ देखें उसके बाद बाई तरफ देखें और फिर दाई तरफ देखें और उसके बाद अगर कोई वाहन ना आ रहा हो तभी सडक पार करें बस में सुरक्षा बसे लोगों को एक जगा से दूसरी जगा ले जाती है सुरक्षा से जुड़े कुछ ऐसे नियम होते हैं जिनका इस्तिमाल बस का इस्तिमाल करते समय किया जाना चाहिए बस में चड़ने के लिए लाइन में खड़े हो ना तो लाइन तोड़ें और ना ही लाइन में खड़े अन्य लोगों को धक्का दें चलती हुई बस में ना तो चड़ें और ना ही उत्रें चलती हुई बस से बाहर ना जुकें और ना ही अपने हाथ और सेर उससे बाहर निकालें स्कूल में सुरक्षा स्कूल एक ऐसी जगा है जहां आप चीजों को आपस में बांटना और सहयोग करना सीखते हैं जब आप स्कूल में हों तो खेलों के नियमों को ना तोड़ें खेल के दौरान हुडदंग ना मचाएं कक्षा में सुरक्षा कक्षा और प्रयोक्षाला सीखने वाले स्थान हैं जब आप कक्षाओं और प्रयोक्षाला में हों तो इधर उधर ना तोड़ें और डेस्क पर ना चड़ें टीचर की अनुमती के बिना किसी भी रसायन या लवन को ना तो छुएं, ना चखें और ना ही सूंगें हमने क्या चर्चा की? दुरघटनाओं को टालने के लिए सुरक्षा नियमों का पालन किया जाना चाहिए चाको, कहची, आग और बिजली का इस्तिमाल करते समय एतियाद बढ़ती जानी चाहिए सडग दुरघटनाओं से बचने के लिए ट्रैफिक नियमों का पालन किया जाना चाहिए बस में चड़ते और उससे उदरते समय नियमों का पालन किया जाना चाहिए स्कूल और कक्षा में दुर घटनाओं और चोटों से बचने के लिए सुरक्षा नियमों का पालन किया जाना चाहिए